नमस्कार, janmat ki pukar में आपका स्वागत है। 134 वारदातों में शामिल कुख्यात बदमाश राजपार्क थाना पुलिस के हाथों आखिरकार पकड़ा गया। बाहरी जिला की राजपार्क थाना पुलिस ने एक कुख्यात बदमाश को गिरफ्तार किया है, जो पुलिस को चकमा देने के लिए अक्सर अपने नाम बदलता रहता था। यह शातिर आरोपी एक दो नहीं बल्कि 134 से ज्यादा वारदातों में शामिल रहा है। उसकी पहचान अरुण उर्फ गोपू उर्फ विनय उर्फ सरदार उर्फ गुड़ी उर्फ कुणाल उर्फ मोनू उर्फ सचिन उर्फ राहुल उर्फ साहिल उर्फ सुरेंद्र पुत्र राजेंद्र उर्फ अमित निवासी झुग्गी लालबाग आजादपुर उम्र सैंतीस साल के रूप में हुई है। पकड़ा गया आरोपी आदर्श नगर थाने का घोषित बदमाश भी है और वह हर बार जेल से बाहर आते ही आपराधिक वारदातों को अंजाम देना शुरू कर देता था। पुलिस ने उसके खिलाफ मामला दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। साथ ही उसके पास से चाकू और चोरी की स्कूटी भी जब्त की गई है। डीसीपी हरेंद्र सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि राजपार्क थाने की एंटी स्नैचिंग टीम ने शामिल हेड कांस्टेबल घनश्याम और कांस्टेबल योगेश को इलाके में संदिग्धों पर निगाह रखने के दिशा निर्देश दिए थे। साथ ही वे तिहाड़ जेल से बाहर आए बदमाशों के बारे में जानकारी जुटा रहे थे। इसी कड़ी में शुक्रवार को दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट पर इंदिरा पार्क गेट, जलेबी चौक, सुल्तानपुरी के पास वाहन चेकिंग करते हुए पुलिस टीम ने आरोपी को स्कूटी से आते हुए देखा। पुलिस ने संदिग्ध गतिविधि को देखते हुए आरोपी को रुकने का इशारा किया, जिस पर वह भागने लगा। हालांकि पुलिस टीम ने सक्रियता से उसका पीछा किया, जिसके दौरान आरोपी स्कूटी का संतुलन बिगड़ने से नीचे गिर गया। इसके बाद आरोपी ने भागने की कोशिश की, लेकिन पुलिस ने उसे मौके पर ही दबोच लिया। वहीं उसके पास से जब्त की गई स्कूटी भी हरिनगर इलाके से चोरी की गई हुई निकली है। अब आरोपी पुलिस की गिरफ्त में है और उसके खिलाफ आगे की कार्रवाई की जा रही है।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।